Module 75, diagnostic feature of pyromania. तो जब हम डायग्नोस्टिक फीचर ऑफ पैरोमेनिया की बात करते हैं तो वी नो कि जो डी एस एम फाइव है वो जब अपना डी एस एम फाइव में अपना क्राइटेरिया देता है किसी भी डिसऑर्डर का, उसके बाद उस क्राइटेरिया को वेल एक्सप्लेन करने के लिए और वो मज़ीद उसके डायग्नोस्टिक फ़ीचर पे बात करता है। तो जब हम इनके फ़ीचर्स के ऊपर बात करते हैं तो उसमें जो इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया है that is the criteria D. Criteria D के अंदर बेसिकली वो बात ये करते हैं कि जो इंडिविजुअल्स हैं वो जो ख़ास तौर पर जो पैरोमेनिया के इंडिविजुअल्स हैं वो क्या करते हैं, वो रेगुलरली फायर सेट होते हुए उसको वॉच करते हैं, ठीक है। वो उनके नेबरहुड में भी हो सकता है, वो कहीं भी, भी हो सकता है, लेकिन वो उसको बड़े शौक़ से और बड़ा फैसिनेट होकर देखते हैं। और they may set off false alarm भी की एक्टिविटी भी उनके अंदर देखने में आती है। इसी तरह वो इस तरह की सिचुएशन से उनका जो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव होता है वो प्लेज़र सीक करना होता है, ठीक है। और इसके साथ साथ जो उसके इक्विपमेंट्स हैं और जो उनकी पर्सनल एसोसिएशन विद फायर है वो उससे भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा फैसिनेट होते हैं, ठीक है। यानी अब जो इक्विपमेंट्स हैं जिनसे फायर सेट हो सकता है वो उनको एक्सप्लोर करेंगे, उनको देखेंगे, that is something which they do, ठीक है। इसी तरह अब वो और क्या काम करते हैं कि वो बहुत से ऐसे डिपार्टमेंट्स जहाँ पर फायर सेटिंग की इक्विपमेंट्स पड़े होते हैं, जिस तरह आप इसे समझ लें कि फायर फाइटर्स का जो डिपार्टमेंट होता है, फायर डिपार्टमेंट, वहाँ पर वो जाते हैं, वहाँ पे अपना टाइम स्पेंड करते हैं और इनमें से बहुत से बच्चे जो हैं वो फायर फाइटर्स बन भी जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह की चीज़ों के साथ ये बहुत ज़्यादा फील करते हैं एसोसिएशन। इसके साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो यही है कि ये इंडिविजुअल्स जो हैं वो प्लेज़र एक्सपीरियंस करते हैं, ग्रेटिफिकेशन और रिलीफ एक्सपीरियंस करते हैं जब ये इस चीज़ का इफ़ेक्ट जो है फायर का होते हुए देखते हैं, ठीक है। और अगर वो फायर फाइटर हैं तो डेफिनेटली वो पार्टिसिपेट करेंगे उस एक्टिविटी के अंदर और उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं उनको वो विटनेस करेंगे, तो they feel also relaxed by seeing that things. फिर उसके बाद हम ई क्राइटेरिया की बात करते हैं। ए क्राइटेरिया में आ, वो ये बात करते हैं कि जो मोमेंट्री गेन्स हैं, यानी उनका ये कोई पर्पस नहीं होता कि फॉर the time being अगर वो फायर सेट कर देंगे तो कोई भी एक्टिविटी जो है आ, वो डिले हो जाएगी या उनको कहीं से कोई फॉर एग्ज़ाम्पल मनी मिल जाएगी, तो मोमेंट्री गेन्स जो हैं वो उनके आ, नहीं होते। इसी तरह जो उनकी सोशो पॉलिटिकल आइडियोलॉजी होती है, यानी अगर वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के साथ जो है उनका क्लैश ऑफ आइडिया है तो वो उनके ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट करने के लिए जाके फायर सेट करेंगे, इस तरह नहीं होता। इसी तरह अपनी या किसी और की क्रिमिनल एक्टिविटी को कंसील करने के लिए वो फायर सेट नहीं करते। इसी तरह अपना एंगर एक्सप्रेस करने के लिए भी वो अपना।
फायर सेट नहीं करते। जैसा कंडक्ट डिसऑर्डर में जब लोग, जो कंडक्ट डिसऑर्डर का बच्चा होता है, जब उसके अंदर गुस्सा होता है तो वो उस गुस्से का एक्सप्रेशन जो है समटाइम वो फायर सेटिंग करके कर सकता है, लेकिन ये बच्चे जो हैं वो एंगर एक्सप्रेशन के लिए फायर सेट नहीं करेंगे। इसी तरह जो लिविंग सर्कमस्टांसेस हैं, यानी अगर मैं फायर सेट कर देता हूँ घर के अंदर तो मुझे जो घर का है वो इंश्योरेंस के पैसे मिल जाएंगे, इस किस्म की उनकी कोई इंटेंशन नहीं होती। इसी तरह उनका कोई डिल्यूजनल बिलीफ या हलूसिनेशन जो है वो नहीं होता जिसकी बेसिस के ऊपर वो फायर सेट करें, ठीक है। इसी तरह इम्पेयर जजमेंट जो कि न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर, अगर कोई किसी किस्म की हेड इंजरी हुई है और उससे आपका न्यूरो फंक्शन जो है वो इफ़ेक्ट हो गया है और आपकी पर्सनालिटी चेंज आ गई है, तो उसकी वजह से जो है वो इम्पेयर हो गई है जजमेंट, तो उसकी वजह से जो है ये प्रॉब्लम नहीं होगा। इसी तरह इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटी यानी इंटेलेक्चुअल Developmental Disorders जो हैं उनकी वजह से ये नहीं होगा, जिसके अंदर मोस्टली बच्चों को ये आइडिया ही नहीं होता कि जो एक्टिविटी वो कर रहे हैं वो हार्मफुल है या वो किसी और को हार्म पहुंचा सकती है, ठीक है। इसी तरह ये अगर फायर सेटिंग किसी बच्चे ने की है तो we need to be find out कि उसे कंडक्ट डिसऑर्डर या मैनिक एपिसोड या एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर तो नहीं है। अगर इस ये सारे डायग्नोसिस उसके ऊपर फुलफ़िल हो रही हैं तो इट माइट पॉसिबल कि जो फायर सेटिंग की गई है वो कंडक्ट डिसऑर्डर की वजह से, मैनिक एपिसोड की वजह से या एंटी सोशल पर्सनालिटी डिसऑर्डर की वजह से हुई हुई है, रादर देन कि हम उसे कहें कि ये पैरोमेनिया की वजह से हुई हुई है।